बिस्मिल्लाहिरमान रहीम असलाम आलेकुम आज का हमारा टॉपिक है मॉडिल ऑक्जिलरी वर्प्स नॉर्मली स्टुडेंट कन्फ्यूज होते हैं कि मॉडल वर्प में ऑक्जिलरी वर्प में क्या फर्क होता है तो आईए एक गांपल से डेफिनेशन से समझते हैं कि वाट पर पास फर्म होती जैसे कैन है कुड उसके आगे आप कैन के आगे एस नहीं लगा सकते कैन के आगे एडी नहीं लगा सकते कैन के आगे आई एंजी नहीं लगा सकते इनकी आई एंजी फर्म नहीं होती और इनमें S.E.S. का एधाफा नहीं करते अब आप एक्जामपल्स द विए फुटबॉल वी वूट प्लेवड वूट अब आप देखें यह जो कैन कुट में माइट मस मसट और तू शेल शूट विल वूट ये तमाम के तमाम मौडल वर्प्स हैं और यह तमाम के तमाम हैं यह सिर्फ के तौर पर आ सकते हैं डे रिग्वाइर अनदर वर्प में वर्प तो गिव्डियर मीनिंग कंप्लीट मीनिंग अब यह जो कैन के साथ में जो वर्ड प्ले यूज हुआ है अगर प्ले को अड़ा दे तो इसकी कोई मीनिंग यह वी कैन फुटबॉल यह कोई ज मीनिंग देगा मैं वर्प फुटबॉल हम फुटबॉल खेलते हैं अब हम पढ़ते हैं यह फिर और प्र पास्ट में वह इसको आप और दोनों तरीकों से सेंटेंसिज में यूज कर सकते हैं जैसे मिसाल के दौर पर आयम टीचर वर्प टुबी आयम टीचर यहां पर एम ज और अग्यम कर्थी यहां पर एम फुगार यह फ्रेजदी गोर्प एंड हना मर्फ लिईचेंग में वर्प टो एम इस वर्किंग जो में यहांव जाबंदी जोनाब हैं खार, मेरे पास एक कार है हैं आपछल को में पे जुमकöz कर वादंग ज साउक्तमुआख भूर इंग तो यहां पर हिव जो है हैल्पिम वर्ठ तो इसी तरह है यह taking हो और मॉडर्टर्ब passtि-अटियरी प्रसकतें विदाओ में बड्ट इडू नोट givet कंप्लीट मीनिक और इनके बार हमेशा वर्ट की फ़स्वाम और छाह Treasury प्रेबस में हो जा प्रेजर अब इसका नेगेटिव कैसे बना दें कर साब्सक्राइब कंटक्षिन आप उसको कि इसी तरह कुड़ है और कॉंट्रेक्षिं में कुड़न्ट में को आप कहें गे मैं नॉट माइट को और नौट या फिर माइडंट और तो और नौट तो या फिर और न तू शुट को शुड़ नौट या फिर वॉन्ट वॉट को वुड़ नौट या फिर वुड़न अब हम सीखते हैं कैन का यूज चैन भी यूज फोर एबिलीटी तुडू समधिंग इन दब प्रेजंट यानि और सकता हूं तो यह मुझे यह सलायत अंग्रेदी पोलने की अबिलीटी नेरी तो तब मैं यूज करूँ कैन द्राइब कर मेliers करा की कैन हैं कि आफाइब यहंजा मया चला सकता हो मैं खाना पका सकता हूं लज़तले प्रेस्ट के अंदर का कैन परमीशन के लिए थाजारतल can I go to the cinema यहाँ पर can I go to the cinema क्या है permission है asking permission क्या मैं cinema जा सकता हूँ request के लिए आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते है can you wait a moment please तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर request है please आ गया offer के लिए आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते है I can lend you my car till tomorrow तो यहाँ पर offer है suggestions के लिए आप can को इस्तमाल कर सकते हैं can we visit grandma at the weekend तो यहाँ पे वो suggestions मांग रहे हैं कि क्या हम जा सकते है grandma के weekend पे possibility के लिए आप can को इस्तमाल करते है it can get very hot in Arizona तो यानि हो सकता है कि Arizona में गर्मी मुझाए त्यादा गर्मी मुझाए यह possibility अब इसी तरह से could को भी आप ability में इस्तमाल कर सकते हैं नि पास्ट की ability के लिए I could walk when I was two जब मैं दो साल का था तो मैं walk कर सकता था यह मेरे अंदर ability थी दो साल के अंदर walk करने की permission के लिए can की तरह इसको permission के लिए भी इस्तमाल करते हैं पास्ट में क्योंकि कैन का माधि यह good I could go to the movies when I was a teenager इसी तरह polite questions के लिए आप इसको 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 इस्तमाल करते हैं जब आप इसमें प्लीज लगा देंगे polite position या पर polite request के लिए could I go to the cinema please यहाँ पर polite question है polite request के लिए could you wait a moment please मेरवानी करके दोड़ी देर आप wait करेंगे यहाँ पर polite request है polite offer के लिए I could lend you my car till tomorrow तो यहाँ पर क्या है polite offer है polite suggestion के लिए आप कुछ को इस्तमाल कर सकते हैं could we visit grandma at the weekend और इसी तरह से possibility के लिए it could get very hot in Montana तो यहाँ पर क्या है यहाँ possibility है अब इसी तरह से में का इस्तमाल है पॉसिपलिटी के लिए यानि इट में रेंट टुड़े पहले हमने possibility के लिए थरा पॉसिपलिटी चाहिए तो फिर आप वहां पर यूजू करेंगे और ज्यादा पॉसिपलिटी तो वहां चाहिए आप के लिए उस पॉलाइट के लिए आप उसको माइट को यूज करते हैं माइट आई बोरो यह पैन लेकिन बहुत ज्यादा यह पॉमन नहीं है उसके बाद है शुट का मतलब एडवाइस अच्छा है अच्छा होगा आपके लिए अगर आप यह काम करें यानि यू शुट एकसरसाईज शूट का मतलब चाहिए आपको एकसर साइज करनी चाहिए यह यू शुदिन्ट सेट आइड़ आपको आइड़ल नहीं बैटना चाह चाहिए उसके बाद है और तो और तो की भी वही मीनिंग है जो शुट की है वही एड़ाय से इट इस गुड़ वर यू इप यू अपको चाहिए पूली ड्राइब करें आपको नहीं चाहिए कि आप ड्राइब फास्ट करें या यू आटन टू ड्राइब फास्ट आई और टू स्टेडी तो नाइट मुझे चाहिए कि मैं आज रात बढ़ूं आई आटन टू स्टेडी एट नाइट नॉर्मली नॉर्मली मुझे नहीं चाहिए कि मैं रात में मैं लाजमी आज सुपर मार्केट जाओंगा, I have to go to the supermarket today और मुझे यानि इसका मतलब क्या होगा, मुझे सुपर मार्केट जाना है, मजबूरी obligation है, legal terms you have no choice, जब आपके पाँ कोई choice नाँ लाजमी कोई काम करना हो, you must have a valid driver's license, आपके पाँ लाजमी driver's license होना चाहिए, you have to have a valid driving license, strong possibility यानि 95% जब आप शोर हो तो तब, you have been driving for 10 hours, तुम 10 साल, 10 घंटों से drive कर रहे हो, you must be tired, आप ज़रूर ठक दे होगे, you have to be tired, यहाँ पे bracket में वो मिनिंग समझा रहे हैं, तो यहाँ पे क्या strong possibility है, must का negative, must not है, या फिर mustn't कहले हैं आप उसको prohibition जब किसी काम को मना किया है, ममनू हो कोई काम करना, you mustn't drive without a valid license, यहाँ पे क्या है, यहाँ प्रोहिशन है कि आप बिल्कुल नहीं चला सकते, driving नहीं कर सकते, without license, you mustn't drink and drive, तो यहाँ पे क्या है, prohibition है, कि drink करना बिल्कुल भी allowed नहीं है, जब आप drive करें तो, इसी तरह से will है, will को आप request के लिए, demand के ल will जो है, less polite है, will you please close the door, यहाँ पे क्या है, please आगया, request कर रहे है, क्या आप महरवानी करके दरवादा बन करेंगे, अच्छा, prediction और assumption के लिए भी आप will को इस्तमाल करते हैं, I think it will rain on Saturday, तो यहाँ पे क्या prediction है, promise के लिए आप will को इस्तमाल करते हैं, I will stop smoking, तो मैं smoking को stop कर होंगा, यहाँ पर क्या promise है, spontaneous decision, जब आप, when you decide to do something, at the time of speaking, तो तब आप यूज करते हैं, will go, can someone give me a right, can someone give me a right, वो कह रहा, I will, spontaneous, उसने कहा कि जी मैं आपको right होंगा, इसी तरह से would है, which request more polite than will will के मुकाबले में ध्यादा polite है, would you close the door please, मेरवानी करके क्या दरवादा बन करेंगे, would you help me cook dinner please, क्या मेरवानी करके आप डिनर बगाएंगे हमारे लिए या मेरे लिए, would like to का भी इस्तमाल करते हैं, would you like to introduce yourself, क्या आप अपना introduction कराना पसंद करेंगे what would you like to be, आप क्या बना पसंद करेंगे, यानि what do you want to be, what is your aim in life, it means, उसके बाद है शेल, शेल often found in suggestions, promises और future action, suggestions के लिए, promises के लिए और future action के लिए शेल को इस्तमाल करते हैं, shall I help you, यहाँ पे क्या है, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, suggestion है, shall I go ahead, क्या मैं आगे बढ़ू, shall we begin dinner, क्या हम dinner स्टार्ट करें, यहाँ भी suggestion है, इसी तरह से, shall we move into the living room, यहाँ भी suggestion है, I shall never forget where I came from, यहाँ पे क्या है, promise है, I shall never forget, इसी तरह से, last example इसकी है, he shall become our next king, यह क्या है, predestination है, आप इसको prediction भी कह सकते हैं, उमीद है, आज का lecture आपको, आपके लिए माविन साबित हुआ होगा, thank you,